हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं Raj comics में super commando Dhruv का अगला कॉमिक विशेषांक robot. पुरानी कहावत है कि सच्चे इंसानों का नाम युगों युगों तक अमर रहता है। super commando Dhruv भी एक ऐसा ही नाम है जिनको देखकर शरीफ और बदमाश सब यही सोचते हैं कि ये विलक्षण शख्स एक इंसान है या एक robot. ये तो काफी पुरानी जगह लगती है। क्या निकला है इस पुरानी सभ्यता के अवशेषों की खुदाई में? अभी तक तो कुछ खास नहीं निकला है। एक सन दो हज़ार बासठ का ग्रेगोरियन कैलेंडर है और दो हज़ार बासठ फरवरी। और super commando Dhruv के कारनामों पर एक कॉमिक भी है, प्लास्टिक के पैक में एकदम सुरक्षित। वाह, इतनी बड़ी चीज मिलने पर इतनी धीरे से वाह। अरे मेरी तरह दिल खोल कर चल रहा, वाह। अब इस कॉमिक का क्या करना है? वही जो हर कोई super commando Dhruv की कॉमिक मिलने पर करता है। इसको सीधे लेकर सीनियर इंस्पेक्टर मिट्टा डाला के पास चलते हैं। वह हर ऐसी पुरानी कॉमिक की मुंह मांगी कीमत देता है। इसके दस लाख से कम मत मांगना। पर मिट्टा मिलेगा कहाँ पर? जब वह किसी केस की इन्वेस्टिगेशन नहीं कर रहा होता है तो अपने अंडरवियर फ्रेंड पागल प्रोफेसर इन्वेंशन प्रसा के पास बैठा रहता है। अगर शहर में होगा तो वहीं मिलेगा। चल। मिट्टा वहीं पर था जहां पर सभी जानते थे कि वह होगा। कमाल है, कमाल है। हा, हा, हा। सुई से इतने बड़े विलेन को हरा दिया, सिर्फ एक सुई से। वाह ध्रुव वाह, मेरे शेर, मेरी प्रेरणा के स्रोत, मेरे भगवान, मेरे। चुप कर यार, पचास बार ये किताब पढ़ चुका है तू। अब तूने एक बार और ध्रुव का नाम लिया तो मैं पागल हो जाऊंगा। पागल वैज्ञानिक तो लोग मुझे, लोग तुझे पागल ही कहते हैं। और क्यों ना कहें, जो ध्रुव जैसे महान दिमाग की कद्र नहीं करता उसे तो पागल ही कहना चाहिए। पागल तो तू है मिट्टा, जो बाप दादों से मिली अरबों की जायदाद से कबाड़ खरीद रहा है। अरे सुधर जा, super commando Dhruv उस गुजरे जमाने की चीज है जब लोग सिर्फ दिमाग पर भरोसा करते थे। आज की तकनीक के रहते दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ती है। तू कहता है कि super commando Dhruv की कॉमिक्सों से, कॉमिक्सों से, कॉमिकों से तुझे आज के जमाने के केस सुलझाने की प्रेरणा मिलती है, पर ध्रुव जैसा दिमाग अगर खुद भी आज के जमाने में आ जाए तो आज की टेक्नोलॉजी से ज्यादा तेज नहीं चल पाएगा, मात खा जाएगा। दिमाग सबसे बड़ी चीज है प्रसा, तकनीक नहीं। अच्छा चल, आज की बात छोड़। अगर ध्रुव के पुराने जमाने में भी टेक्निक आज जैसी उन्नत होती तो ध्रुव के दिमाग को कोई ना पूछता। ये दावा मेरा है। अरे छोड़ना यार, जिस बात को साबित नहीं कर सकते उस पर बहस कर, बहस करने से क्या फायदा। बहस? मैं मैं बहस कर रहा हूं। अब तो मैं तुझे अपनी दोनों बातें साबित करके दिखाऊंगा। आखिर अब मेरी इज्जत का सवाल है। सर बहुत बड़ी खुशखबरी है सर।
दो पुरातत्ववेत्ता ध्रुव की नई, मेरा मतलब पुरानी कॉमिक लेकर आए हैं। ये उनको राजनगर के पुराने शहर की खुदाई करते वक्त मिली है। सही में खरीद लो, किसी भी कीमत पर खरीद लो, पर वे दस लाख मांग रहे हैं, दे दो, और साथ में एक रुपया और मिलाकर दे दो शगुन का। हे भगवान, ये क्या किया तूने? अब फिर तीन चार महीने तक इस कॉमिक की कहानी बार बार सुननी पड़ेगी। अब तो अपनी बात को साबित करना ही पड़ेगा। और अपनी बात को साबित करने के लिए मेरे पास एक रास्ता भी है। मिट्टा के दिमाग से ध्रुव का नाम मिटाकर ही रहूंगा मैं। सन 2003। खबरदार जो किसी ने भी इस जेल कॉम्प्लेक्स के आसपास भी आने की कोशिश की, वरना जेल के साथ साथ दो और जेल अधिकारियों की खोपड़ी उड़ जाएंगी। मेरी मांगें पूरी करने के लिए तुम्हारे पास एक घंटे का समय है। उसके बाद ना तो ये जेलर रहेगा और ना ही ये जेल। कमिश्नर राजन ने घटनास्थल पर पहुंचने में जरा सा भी वक्त नहीं गंवाया था। आखिर ये अपहरणकर्ता चाहता क्या है? इसकी मांगे हैं क्या? आखिर ये अपहरणकर्ता चाहता क्या है? इसकी मांगे हैं क्या? एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग। आप जानते ही होंगे कि अभी हमने हथियारों के एक बड़े जखीरे को तीन आतंकवादियों के साथ पकड़ा था सर। ये उन्हीं तीन आतंकवादियों की रिहाई के साथ साथ हथियारों के जखीरे को भी सौंपे जाने की मांग कर रहा है। कमाल है, ऐसी मांग तो मैंने पहली बार सुनी है। जब्त हथियारों को सौंपे जाने की मांग तो आज तक शायद पूरी दुनिया में किसी ने भी नहीं की है। खैर, एक सोचने वाली बात यह भी है कि जेल की ऊंची दीवारों और सिक्योरिटी को पार करके भला यह अपहरणकर्ता जेल के कमरे तक पहुंचा कैसे? ये तो सौ प्रतिशत सिक्योरिटी की खामी है सर, इस पर बाद में गौर करेंगे। फिलहाल तो हमें जेलर साहब को छुड़ाने पर ध्यान देना चाहिए। पर कैसे? उस कॉम्प्लेक्स के आसपास भी बिना नजर आए जाया नहीं जा सकता। हमको अपहरणकर्ता को बातों में उलझाकर अंधेरा होने का इंतजार करना होगा। तब तक तो, अरे सर वो देखिए, कॉम्प्लेक्स की छत पर कोई खड़ा है, पर यह है कौन और वहां तक पहुंचा कैसे? मैं इसको पहचान गया हूं डिप्टी जेलर। मौत सिर पर मंडराती है और ये उस अपहरणकर्ता की मौत का फरिश्ता है जो उसके सर पर मंडरा रहा है। इस मौत के फरिश्ते की एक खासियत थी कि यह सिर्फ अपराध के लिए मौत का पैगाम लाता था, अपराधियों के लिए नहीं। क्रंच! क्योंकि इस फरिश्ते ने कभी इंसान इंसानी जान न लेने की कसम खाई हुई थी। सबसे पहले मुझे अंदर का हाल जानना होगा और उसमें यह धातु की चादर का टुकड़ा मेरी मदद करेगा। हवा में नीचे गिरते धातु के टुकड़े की चमकती सतह पर सिर्फ पल भर के लिए कमरे के अंदर की दृश्य की छाया दिखी। कमरे में एक नहीं बल्कि दो अपहर्ता हैं। सबसे पहले जेलर और सिपाहियों को शॉटगन के निशान से बचाना होगा, लेकिन उतना ही समय ध्रुव के लिए पूरी परिस्थिति समझने को काफी था, क्योंकि मेरे कमरे में घुसते ही उन पर गोलियां चल जाएंगी। नीचे कोई आसपास है, पर बगैर हमारी नजर में आए तो कोई यहां तक पहुंच ही नहीं सकता। फिर यह कौन हो सकता है? आ गया, भून डालो इसको। माफ करना भाई, भुनने भुनने की तकलीफ भूनने की तकलीफ ना करो तो अच्छा है। मुझे तली भुनी चीजें ज्यादा पसंद नहीं है। टनाक!
आपको आज़ाद होने के लिए एक दो मिनटों का और इंतज़ार करना पड़ेगा जेलर साहब, जब तक मैं इन दोनों अपहर्ताओं को काबू में नहीं कर लेता। और अब ये निहत्थे हो चुके हैं, इन पर काबू पाना ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा। ध्रुव के लिए काम वाकई में ज़्यादा मुश्किल नहीं था। तड़ाक! अगर उसको सिर्फ दो इंसानों को काबू में करना होता, क्योंकि इंसानों पर तो आराम से काबू पाया जा सकता है, लेकिन बिगड़े जानवरों पर नहीं। कर ओ माय गॉड, ये तो एक गोरिल्ला है। अब समझ में आई अपहरणकर्ता अपहरणकर्ता इतनी ऊंचाई तक आराम से चढ़ा कैसे, इस बंदर की मदद से। लेकिन इतने बड़े बंदर पर किसी की नजर क्यों नहीं पड़ी? सिक्योरिटी सचमुच में काफी असावधान है। अब मुझको सारी घटना का आभास हो रहा है। यह अपहरणकर्ता वास्तव में किसी किस्म का एनिमल ट्रेनर है और इस अजीबोगरीब गोरिल्ले की मदद से जेलर तक पहुंचने में कामयाब हो गया है। यानी अगर मैं किसी तरीके से गोरिल्ले को काबू में कर सकूं तो इसकी आधी से ज्यादा ताकत खत्म हो जाएगी। पर यह काम मुझको इस अपहरणकर्ता के संभलने से पहले ही कर लेना है। खाच! और भाग्यवश मेरी यूटिलिटी बेल्ट में जानवरों को काबू में करने वाली एक बेहोशी की डांट पड़ी है और इस विशाल गोरिल्ले तक को बेहोश करने का काम यह डांट दो सेकंड में कर देगी। काफी पावरफुल है ये, लेकिन गोरिल्ला दवाई से ज्यादा पावरफुल निकला। आह, इस पर तो कोई असर ही नहीं हो रहा है और अपहरणकर्ता होश में आता जा रहा है। अब मैं इस गोरिल्ले को बंदी कैसे बनाऊं? अरे वाह, मैं जेल के अंदर होकर बंदी बनाने की बात सोच रहा हूँ। यहाँ तो बंदी बनाने के रास्ते ही रास्ते हैं। मुझे इस जेल का प्लान पूरी तरह से याद है। इस फ्लोर के नीचे कैदियों की कोठरियां हैं। इस एसिड कैप्सूल का एसिड फर्श को काटकर कमजोर कर देगा और अब जब गोरिल्ला मुझ पर कूदेगा तो इसके वजन को यह फर्श सह नहीं पाएगा और ये सीधे नीचे कोठरी में जाकर गिरेगा। और ये कोठरी काफी गहरी है, ये गोरिल्ला कूद कूद कर भी बाहर नहीं निकल पाएगा। अब तुम थोड़ी देर तक इसी सेल के अंदर उछल कूद करो, तब तक मैं तुम्हारे मालिक से निपट कर आता हूँ। लेकिन गोरिल्ले ने उछल कूद नहीं की, बल्कि वह आश्चर्यजनक रूप से शांत हो गया, क्योंकि वह शायद ये जानता था कि उसके मालिक को उसके बगैर भी अपना काम पूरा करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई दिक्कत पेश नहीं आएगी। ओ माय गॉड, ये ये क्या? पूरा कमरा बर्फ ढके पहाड़ी इलाके सा लग रहा है। हाँ, अब जल्दी ही ये बर्फ उन पुलिस वालों के चेहरों को भी ढक लेगी। उसके बाद ये एक मिनट से ज्यादा जिंदा नहीं रहेंगे। जा, जाकर पुलिस वालों से मेरा माल और मेरे आदमी छुड़वा कर ला। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि कमरे के अंदर हिमपात कराने जैसी शक्ति तुम्हारे पास आई कहाँ से? तुम हो कौन और आतंकवादियों से तुम्हारा क्या संबंध है? क्योंकि मुझे इतना आभास तो जरूर हो रहा है कि तुम आतंकवादी नहीं हो। तू मुझे बातों में उलझाकर समय काटना चाहता है, तुझसे मेरा काम नहीं होगा। अब मैं ही तेरी लाश को संदेश के रूप में पुलिस वालों के पास भेजूंगा ताकि वे मेरी मांगों को गंभीरता से लें और उनको जल्दी से जल्दी पूरा करें। आश्चर्यजनक, इसके हाथ से तो कुदालों की लाइनें निकलती आ रही हैं और हर कुदाल का निशाना मैं ही हूं। कोई भी कुदाल मेरे बदन को चीर सकती है। मुझे इनसे बचना ही होगा, पर कैसे? इस चिकनी बर्फ पर तो संतुलन बनाए रखना भी मुश्किल है।
खैर, अगर ज़मीन पर पैर नहीं टिकते तो पैरों को हवा में रखना पड़ेगा। स्टाइल लाइन को पंखे में अटकाकर हवा में झूलकर इन कुदालों से बचना पड़ेगा। मुझको तुम्हारा धन्यवाद अदा करना चाहिए। पहले मैं इस चिकनी बर्फ़ के कारण तुम तक पहुँच नहीं सकता था, लेकिन तुमने कुदालों को बर्फीली दीवारों और ढलानों पर जगह जगह अटकाकर मुझे वह रास्ता दे दिया है, जिससे कि मैं तुम तक पहुँच सकूँ। ताक! आह! तो वास्तव में बहुत खतरनाक है लड़के। मेरे ही वार को मुझ पर ही आजमा दिया। मैं तो तेरी जवानी पर तरस खाकर तुझको एक ही झटके में खत्म करना चाहता था, पर अब तू मुझे, अब तुझे मैं एक दर्दनाक मौत दूँगा। तड़प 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 कर मरेगा तू। ओह, बर्फीला बवंडर, असंभव। भला कोई इंसान बर्फीला बवंडर कैसे ला सकता है? और वह भी किसी कमरे के अंदर? इससे तो बचने का कोई रास्ता भी नहीं है, क्योंकि यह बवंडर मेरा पीछा नहीं छोड़ेगा। आह! ध्रुव बवंडर में गिरता चला गया और कुछ ही पलों के बाद वह एक बर्फीली सिल्ली के अंदर अपनी बची हुई साँसें गिन रहा था। सुनो पुलिसियों, तुमने जिस जोकर को मुझे पकड़ने के लिए भेजा था वह अपनी आखिरी साँसें गिन रहा है। और अगर आधे घंटे के अंदर मेरे माल और आदमियों को रिहा न किया गया तो इस जेल के लिए तुमको नया जेलर ढूंढना पड़ेगा। आह, अब मैं और सांस नहीं रोक सकता। अगर मैं इसको बेहोश कर सकूँ तो शायद इसके द्वारा फैलाया गया ये सारा माया जाल भी खत्म हो जाए। पर कैसे? इस सिल्ली के अंदर तो मैं हिल भी नहीं सकता। फिर भला मैं इस तक पहुंचूँगा कैसे? फिसल कर? ओ यस, फिसल कर। मेरे पैर जूतों के अंदर थोड़ा बहुत हिल सकते हैं और मैं पैरों की उंगलियाँ हिलाकर अपने स्केट्स को बाहर निकाल सकता हूँ। और चूँकि मेरे पैरों के नीचे बर्फ़ की सिल्ली नहीं है, इसलिए मैं अपने स्केट्स पर फिसल कर इसको, इसकी बर्फ़ से एक ऐसी जोरदार टक्कर लगा सकता हूँ कि ये बेहोश हो जाए। अब देखना यह है कि ऐसा होने से इसका मायाजाल टूटता है या नहीं। खड़ाक! टूट गया, मैं आज़ाद हो गया। हाँ, अब सभी सुरक्षित हैं। हमारे ऊपर जमी बर्फ़ भी पिघल रही है। तुमने कमाल कर दिया ध्रुव। अब हम इससे उगलवाएँगे कि ये कहाँ से आया था और इसका सरगना कौन है। लेकिन ध्रुव और पुलिस वालों के लिए एक आश्चर्यजनक इंतज़ार कर रहा था। एक आश्चर्य इंतज़ार कर रहा था। ओह माय गॉड, इसको तो मैं पहचानता हूँ। ये तो जिंगारो शेरपा है, वह मशहूर पर्वतारोही जो दो बार एवरेस्ट की चढ़ाई कर चुका है। पर ये तो पर ये ये तो पाँच साल पहले एक पर्वतारोहण के दौरान लापता हो गया था। उस अभियान में है, उस अभियान में मैं इसकी टीम में डॉक्टर की हैसियत से शामिल था। यह आश्चर्यजनक ढंग से लापता हो गया था। हम समझे थे कि ये किसी खाई में गिर गया होगा, पर यह तो बहुत अच्छा आदमी था कि आतंकवादियों का साथी हो ही नहीं सकता। मतलब साफ है, ये गायब नहीं हुआ होगा, बल्कि आतंकवादियों ने इसको उठा लिया होगा और अब वे इसको ये काम करने पर मजबूर कर रहे होंगे। इसको होश कब तक आ जाएगा? होश तो अब तक आ जाना चाहिए था। इसको ज़्यादा चोट नहीं लगी है, पर न जाने कि उसका दिमाग कोई भी सिग्नल नहीं दे रहा है। इससे तो समस्या पैदा हो जाएगी। आतंकवादियों को इस मिशन की नाकामयाबी की खबर मिलने से पहले हमको उन तक पहुँच जाना चाहिए, वरना वे हमारे हाथ से निकल जाएँगे। फिर हम क्या करें? वह गोरिल्ला जो उसके हाथ आया, जो इसके साथ आया था, वह हमको वहां तक पहुंचा सकता है जहां से ये जिंगारो आया था। जानवरों को आज़ाद कर दिया जाए तो वे अपने ठिकाने पर ही वापस लौटते हैं। उस गोरिल्ले को आज़ाद कर दिए जेलर साहब, कर दूंगा, पर वह गोरिल्ला है कहाँ पर?
आपके ऑफिस के कमरे के नीचे वाली मंजिल पर बने एक सेल में, और उस सेल की पहचान ये है कि उसकी छत टूटी हुई है। ओह, तो सेल की छत तुमने तोड़ी थी? लेकिन उसमें तो कोई गोरिल्ला नहीं था, और और वह सेल तो अनलॉक था, उसमें ताला नहीं लगा था। था तेरे की, यानी जिस सेल से, जिस सेल में मैंने उसे गिराया था वो बंद था ही नहीं, तब तो वो लगभग तुरंत ही भाग लिया होगा। थप। लेकिन उसको भागते हुए किसी पहरेदार ने नहीं देखा। बंदरों में छिपकर भागने की जन्मजात, बंदरों में छिपकर भागने का जन्मजात गुण होता है। अब तो हमको जिंगारों के होश में आने का इंतजार ही करना पड़ेगा होगा। हाँ, वैसे फिलहाल हम उन तीनों आतंकवादियों से पूछताछ कर सकते हैं जिनको ये छुड़ाने आया था, और साथ में उन जब्त हथियारों की जांच भी कर लेते हैं, शायद वहां से कोई सुराग मिल सके। हमारे आदमी को जेल से बाहर निकलना बहुत ज़रूरी है। उनके मुंह खोलने की चिंता, मुंह खोलने की चिंता क्यों करते हो? वे ज़्यादा से ज़्यादा तुम्हारा नाम या तुम्हारा ठिकाना बता सकते हैं। तुम्हारा नाम तो शायद इंटेलिजेंस वालों के शायद को शायद पहले से ही पता हो, और ठिकाने तो तुम तुम लोग रोज ही बदलते रहते हो। इस वक्त हमको हथियारों की ज़रूरत है, आदमियों की कोई कमी नहीं है। बगैर हथियार तुम हिंदुस्तान में दहशत फैलाने के लिए अपने मंसूबों पर मंसूबों पर कभी अमल नहीं कर सकते। तुम सही कह रहे हो, लेकिन सीमा पर चौकसी बहुत सख्त है। पाकिस्तान से आने वाले हथियारों की कंसाइनमेंट पिछले कई महीनों से आ, आ, आ ही नहीं पा रहा है। तुम पता नहीं कहाँ से हथियार ला लाकर हमको सप्लाई कर रहे हो, पर इस बार हथियार कहाँ से आएंगे और उनको लाएगा कौन? तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं super commando ध्रुव के कॉमिक विशेषण robot robot के दूसरे भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।